नमस्कार। प्रस्तुत है शरत चंद्र चट्टोपाध्याय के द्वारा लिखा हुआ उपन्यास Charitraheen का छठा भाग। आगे बढ़ने के पहले जानते हैं पिछले भाग की कहानी। शुचि से ब्याह करने के लिए हाँ बोलने के बाद दिवाकर का मन पढ़ने से एकदम हट गया। वह सदा शुचि और उसके साथ विवाह की कल्पना में मतवाला सा रहने लगा। सतीश को बिहारी से पता चलता है कि सावित्री नीच जाति की नहीं, बल्कि उच्च जाति की है। सतीश सावित्री से पिछली रात की बात पूछता है कि जब वह नशे में धुत घर आया था तो फिर क्या हुआ। सावित्री कहती है कि वो उसे खुद उठाकर घर के भीतर ले गई थी। सतीश कहता है कि लोग अगर बातें बनाएंगे तो। इस पर सावित्री कहती है कि फिर दोनों में से किसी एक को मेस छोड़ना पड़ेगा। सावित्री ने यह बात इतनी निष्ठुरता से कही कि सतीश को लगने लगा कि बस वो ही सावित्री को चाहता है, सावित्री उसे नहीं चाहती। मेस में रहने की इच्छा न होने के कारण जब वह बाहर हवा खाने निकलता है तो उसकी भेंट मोक्षदा से होती है। मोक्षदा बहुत समय पहले उसके गांव के घर में दासी का काम करती थी। वो उसे अपने घर आने के लिए कहती है। सतीश जब उसके घर जाता है तो उसे पता चलता है कि सावित्री मोक्षदा के साथ उसके घर में ही रहती है। अब सुनते हैं आगे की कहानी। मोक्षदा ने मुंह घुमाकर कहा, साबी है क्या? तू कब आई? सावित्री ने भीतर आकर कहा, अभी आ रही हूं। इन बाबू को कहाँ पाया मौसी? मोक्षदा ने कहा, यही तो मेरे छोटे बाबू हैं सावित्री, जिनका जिक्र मैं कई दफा कर चुकी हूँ। आज दो दिन हुए बहू के पास से चिट्ठी आई है, उसे पढ़ने वाला कोई न मिला। छोटे बाबू राह में अचानक ही मिल गए। मैंने कहा बाबूजी अगर दया करके आपके चरणों की रज। सावित्री बीच में ही कह उठी, तो चरण रज तुम्हारी कोठरी में पड़नी चाहिए, मेरी कोठरी में क्यों? मोक्षदा ने कुछ कुंठित होकर कहा, तू नाराज क्यों होती है सावित्री? मेरी कोठरी ऐसी नहीं है कि उसमें किसी भले आदमी को ले जाकर बिठाया जाए, इसी से तेरी कोठरी में लाकर बिठा दिया। कितने बड़े और ऊंचे घराने के लड़के हैं यह, तुझे तो प्रसन्न होना चाहिए, तू उल्टे बिगड़ रही है। सावित्री ने हंसकर कहा, क्रोध क्यों करूंगी मौसी, मैं नाराज नहीं हो रही हूं, लेकिन खाली खाली चरण रज लेने से तो पाप होता है ना, कुछ जलपान भी तो कराना चाहिए। हाँ ब्राह्मण देवता, आपको तो भूख लग रही होगी। सतीश बहुत ही सिकुड़ा हुआ बैठा था, गर्दन हिलाकर बोला, नहीं। सावित्री के अभद्र प्रश्न से अवाक होकर मोक्षदा कह उठी, तेरे यह बात करने का कैसा ढंग है सावित्री? भले आदमी के साथ क्या इसी तरह से बात की जाती है? सावित्री जोर करके उमड़ी हुई हंसी को दबाकर बोली, मैंने बुरी बात क्या कही मौसी? अच्छा मैं इनसे भूख के बारे में प्रश्न नहीं करूंगी, तुम जाकर दुकान से कुछ खाने का सामान ले आओ, मैं तब तक बैठने की व्यवस्था करती हूँ।
मोक्षदा अस्पष्ट स्वर में बुदबुदा कर बकती बकती तेजी के साथ चली गई। तब सावित्री ने कहा, मामला क्या है? कल रात से ही एक तरह से उपवास चल रहा है। तीसरे पहर आज जैसे चुपके से भाग गए कि मुझे मालूम ही न हो। अच्छा अब उठिए, संध्या पूजा करके कुछ खा लीजिए। वह अरगनी पर मर्दानी धोती टंगी है, पहनकर मेरे साथ आ जाइए। न न देर न कीजिए, उठिए। सतीश ने सिर हिलाकर कहा, मुझे भूख नहीं है। सावित्री ने कहा, न होने पर भी खाना होगा। इसका पहला कारण यह कि आपको भूख नहीं है, इसका मुझे विश्वास नहीं, और दूसरा कारण यह है कि सतीश बहुत रूखा मुंह बनाकर बीच में ही बोल उठा, दूसरा कारण कुछ नहीं है, वही पहला कारण सब कुछ है। सभी बातों में तुम जोर दिखाती हो, जबरदस्ती करती हो, तुम्हारी जिद से कोई पेश नहीं पा सकता। सावित्री ने सिर उठाकर जरा हंसकर कहा, तो फिर बेकार की कोशिश क्यों करते हो? सतीश ने और भी गंभीर होकर कहा, यह बात नहीं है सावित्री, यह कोशिश किसी भी तरह से बेकार न होगी। तुम अपना दूसरा कारण कहो, नहीं तो सच कहता हूँ, मैं यहाँ किसी तरह कुछ भी न खाऊंगा। सतीश का हठ देखकर सावित्री चुपचाप मन में हंसने लगी। कुछ देर बाद धीरे धीरे बोली, मैं सोचती हूँ आज आप क्यों आए। आज मेरा जन्मदिन है, इसी से जब खुद आकर इस दासी के घर में आपने पदार्पण किया है, तब आपको खाली खाली तो मैं नहीं छोड़ सकती। नहीं छोड़ सकती कहकर सावित्री एकाएक रुक गई, किंतु उसके हृदय के भीतर छिपी हुई व्यथा उसके कंठ स्वर की खुली राह से इस तरह अकस्मात सतीश की आंखों के आगे आकर खड़ी हो गई कि कुछ घड़ी के लिए सतीश की सारी समझने की शक्ति जड़ हो गई। बुद्धिमती सावित्री तुरंत इस बात को ताड़ गई। उसने सारी बात को सहज परिहास का रूप देते हुए हंसकर कहा, भगवान ने आज आपको मेरा अतिथि बनाकर भेजा है, इसलिए आपको भोजन भी करना पड़ेगा और दक्षिणा भी लेनी पड़ेगी। देखती हूँ आज आपकी जाति गए बिना नहीं रह सकती। अब तक सतीश की सहज शक्ति लौट आई थी। उसने पूछा, सचमुच क्या आज तुम्हारा जन्मदिन है? सावित्री ने कहा, जी हाँ, बिल्कुल सच। सतीश ने कहा, तो जब ऐसे दिन में मैं आ ही पड़ा हूं तब बाजार की बासी पूरी मिठाई खाकर पेट नहीं भरूंगा। इसके सिवा तुम तो जानती हो कि मैं कभी बाहर की चीजें खाता पीता नहीं हूं। सावित्री इस बात को जानती थी, इससे मन ही मन लज्जित होकर बोली, लेकिन आज तो रात हो गई है। सतीश ने कहा, हो जाने दो रात, यह भय तो कुछ नहीं कि आज देर से लौटने पर वहां किसी की डांट फटकार खानी पड़ेगी। फिर क्यों रात अधिक हो जाने से डरूं? तुम चाहे जो कहो, बाजार की चीजें मैं किसी तरह ना खा सकूंगा।
तुमसे पार पाना कठिन है, कहते हुए सावित्री हंसकर उठ गई। सतीश बैठा था, लेट गया। यह छोटी सी कोठरी और यह निर्मल स्वच्छ सफ़ेद बिछौना छोड़कर जाने का उसका किसी तरह जी नहीं चाहता था। अथच आत्मसम्मान को अछूता अखंड रखकर बैठे रहने का भी कोई अच्छा उपाय न था। इस समय भोजन तैयार करने में होने वाली देर की संभावना उसे जैसे एक निकटवर्ती कर्तव्य की कठिन ज़िम्मेदारी से छुटकारा दे गई। वह बगली तकिए को ज़ोर से छाती से दबाकर दीवार की ओर मुंह करके चुपचाप पड़ रहा। जाते समय सावित्री बाहर से सांकल चढ़ा गई थी। इसकी भी खबर जैसे उसे हो गई थी, वैसे ही उसके आप कहते कहते तुम कह बैठने पर भी उसने लक्ष्य किया। निर्जन कोठरी में इन दोनों नई मिली हुई जानकारियों ने जादूगर और उसकी जादू की लड़की की तरह उसके मन के भीतर एक अपूर्व इंद्रजाल की सृष्टि करना शुरू कर दिया। आज ही दोपहर के समय जो सब प्यार का कूड़ा करकट उसके मन के भीतर से भाटे के खिंचाव में बाहर बह गया था, वह एक एक करके ज्वार के उल्टे प्रवाह से लौट आकर फिर दिखाई देने लगा। आज ही दोपहर के समय स्वाभिमान को चोट पहुंचाने की सुतीव्र जाला ने मन की नीच प्रवृत्ति के संबंध में उसकी आंखें खोल दी थी। इस समय उस ज्वाला के शांत होने के साथ ही वे आंखें आप ही बंद हो गईं। जान पड़ता है इसी तरह अपने को लेकर खेल करते करते आखिर वह सो गया। एकाएक दरवाज़ा खोलने के शब्द से जागकर करवट बदलते ही उसने देखा, सावित्री मोक्षदा को लेकर कोठरी में घुस रही है। मोक्षदा ने अपनी चिट्ठी सतीश के हाथ में देकर कहा, देखिए तो बाबूजी, बहुरानी ने क्या लिखा है? सतीश ने सब चिट्ठी पढ़कर कहा, उनके लौटने में अभी लगभग दो महीने की देर है। मोक्षदा ने पूछा, और कुछ नहीं लिखा? सतीश ने चिट्ठी लौटाते हुए कहा, और तो कुछ विशेष नहीं है। मोक्षदा, मेरे महीने के बारे में कुछ लिखा है, कब मिलेगा? सतीश, नहीं, इसकी तो कोई चर्चा नहीं है। रुपये भेजने की कोई बात नहीं लिखी है, यह सुनकर मोक्षदा मन में बहुत खीज उठी। चिट्ठी लेने के लिए हाथ बढ़ाकर उसने कहा, यह बात क्यों लिखेगी? दुनिया भर की व्यर्थ बातें लिखेगी। लाइए चिट्ठी। सावित्री, कल मुझे इस चिट्ठी का जवाब लिख देना। अरे, बाबू को खाने कब देगी? क्या रात अभी नहीं हुई? सावित्री ने कहा, ब्राह्मण देवता पहले कुछ संध्या पूजन करेंगे या यूं ही खा लेंगे? मोक्षदा खींची हुई थी ही और भी चिढ़कर बोली, जरा इसकी बातें तो suno, यह क्या पुरोहित महाराज हैं या भट्टाचार्य ब्राह्मण जो पूजा पाठ करेंगे?
सतीश ने हंसकर कहा, यह क्या मोक्षदा, तो क्या सब भूल गई? मैं तो सदा से ही संध्या पूजन करता आ रहा हूँ। मोक्षदा को शायद याद आ गया। अपनी भूल पर अप्रतिभ होकर उसने कहा, हाँ हाँ ठीक है, मैं भूल गई थी। फिर सावित्री की ओर घूमकर बोली, जा तो बेटी, जल्दी से बाबू के लिए चौका लगा दे। तेरे यहाँ तो पूजा का सब सामान रखा है, जल्दी से सब ठीक ठाक कर दे, अब देर न कर। कहते कहते मोक्षदा उठकर अन्यत्र कहीं चली गई। घंटे सवा घंटे के बाद संध्या पूजा समाप्त करके जब सतीश भोजन करने बैठा, उस समय उसके पास कोई न था। अंधेरे बारामदे से यह लक्ष्य करके मोक्षदा एकदम जल उठी। रसोई में आकर देखा सावित्री चुपचाप बैठी है। मोक्षदा ने रोष के स्वर में कहा, यह तेरी कैसी बुद्धि है सावित्री? यह क्या किसी कंगले का भोज है कि दो एक कौर आगे डालकर निश्चिंत होकर बैठ गई? सावित्री शायद कुछ सोच रही थी। एकदम चौंक उठी, बोली, जरूरत होगी तो वह मांग लेंगे। मोक्षदा ने बिगड़ कर कहा, ऐसी बुद्धि न होती तो तुझे दासीवृत्ति करके पेट पालना पड़ता। चाहिए तो यह था कि तू खुद नौकर चाकर रखती, उसकी जगह। सावित्री ने हंसकर उसके वाक्य को पूरा करते हुए कहा, खुद ही दासी हूं, यही ना? मैं कहती हूं इसमें दोष क्या है मौसी? मेहनत मजूरी करके पेट पालना कोई लज्जा की बात तो नहीं है। मोक्षदा क्रोधित हो उठी, बोली, किसने कहा कि नहीं है? मेरी उम्र बेशक ढल चुकी है, लेकिन तू तो अभी जवान है। खैर जवानी चाहे हो न हो, तूने जब बाबू को खाने को कहा है तब पास जाकर बैठकर उन्हें खिला पिला। आदमी का भाग्य बदलते देर नहीं लगती। सावित्री चलने को उद्धत होकर रुक गई और बोली, क्या बकती हो मौसी, वे सुन लेंगे। मोक्षदा तुरंत ही आवाज धीमी करके बोली, नाना सुन कैसे पावेंगे? एक और बात तुझसे कह देती हूँ बेटी, भगवान ने कपार के नीचे जो दो आंखें दी है ना, उनको जरा खोले रख। घड़ी, चेन, हीरे की अंगूठी न होने से ही किसी आदमी को छोटा न समझना कभी। सावित्री अच्छा कहकर हंसकर चली जा रही थी। मोक्षदा ने पीछे से पुकार कर कहा, सुन सावित्री। सावित्री घूमकर खड़ी हो गई, बोली, क्या है? मोक्षदा ने कहा, जरा मेरे साथ मेरी कोठरी में तो आ, एक ढाके की महीन सुंदर साड़ी निकाल दूं, उसे पहनकर जा। सावित्री ने हंसी को दबाकर कहा, तुम चलकर निकालो मौसी, मैं अभी आती हूँ। सतीश का खाना लगभग समाप्त होने को आया था। सावित्री ने भीतर आकर कहा, आंखें मूंद कर खा रहे हैं क्या? सतीश ने सिर उठाकर कहा, नहीं तो। सावित्री ने कहा, लेकिन देख तो रही हूं, दोनों आंखें नींद से बंद हुई जा रही हैं।
वास्तव में सतीश को बड़ी नींद आ रही थी। पिछली रात के अत्याचार के कारण आज असमय ही उसकी आंखें और पलकें भारी होकर बंद हुई जा रही थीं। सतीश ने सलज्ज हास्य के साथ इस बात को कबूल करते हुए कहा, हाँ, बड़ी नींद आ रही है। सावित्री ने पूछा, और कुछ चाहिए क्या? सतीश चटपट कह उठा, कुछ नहीं कुछ नहीं, मैं भोजन कर चुका। बाहर पैरों की आहट से सावित्री ने जान लिया कि मोक्षदा आकर खड़ी हुई है। सावित्री ने कहा, बाबू मुझे एक ढाके की साड़ी खरीद कर देनी होगी। सावित्री ने आज तक किसी दिन सतीश से कुछ नहीं मांगा था, इसलिए सतीश उसके इस कथन का मतलब नहीं समझ पाया। उसे बड़ा आश्चर्य हुआ। उसे मोक्षदा के आने की कुछ खबर नहीं थी। सतीश ने सिर उठाकर विस्मय के साथ कहा, सचमुच चाहिए? सावित्री ने कहा, सचमुच नहीं तो क्या? सतीश ने पूछा, किस वक्त पहनोगी? सावित्री ने कहा, आज पहनने का समय नहीं है तो क्या? इसका अर्थ यह थोड़ी है कि समय कभी न होगा। इसके सिवाय एक और बात है, मौसी दुख कर रही है कि मैं मेहनत करके खाती हूँ, इसी से मैं सोचती हूँ कि अब मेहनत न करके खाऊंगी, अब से बैठे बैठे हाथ पैर हिलाए बिना मौज करूंगी। सतीश ने हंसकर कहा, अच्छा तो है। सावित्री, केवल अच्छा कह देने से न होगा, इसके साथ साथ एक दासी न होने से इज्जत में बट्टा लगेगा, सो वह भी आपको देखरेख करनी पड़ेगी। आपको ही। वह बात पूरी भी न कर पाई थी कि मुंह में आंचल भरकर हंसी के वेग को रोकने लगी। मोक्षदा कच्ची औरत नहीं थी। क्षण भर में ही उसने समझ लिया कि सावित्री उसके कथन की हंसी उड़ा रही है। उसने कोठरी के भीतर आकर कहा, जान पड़ता है बाबू की सावित्री से पहले से ही जान पहचान है। फिर सावित्री की ओर घूमकर बोली, शायद अब तक मौसी के साथ मसखरी की जा रही थी, सो यह तो अच्छी बात है, खुशी की बात है। पहले ही कह देती तो मैं क्यों कुछ कहती सुनती। यह कहकर मोक्षदा धीरे धीरे चली गई। भोजन करने के बाद सतीश फिर तख्त पर आ बैठा। सावित्री ने डिब्बा भरकर पान लगाकर रख दिया और चिलम भरकर हुक्का लगाकर सतीश के हाथ में दे दिया। फिर सतीश के पैरों के पास नीचे जमीन में बैठ गई। उसने जरा हंसकर चुपचाप सिर झुका लिया। सतीश के हृदय में आंधी सी चलने लगी। नाभि की सब नाड़ियां क्षण भर में सिकुड़ने और फैलने लगी। रोए इस तरह खड़े हो गए जैसे बड़ी ठंड लग रही हो। क्षण भर के लिए हुक्के का कश खींचने की शक्ति भी उसमें नहीं रही। दो तीन मिनट तक इसी तरह चुपचाप बैठने के बाद सावित्री ने सहसा सिर उठाकर कहा, रात हो गई है, मेस में न जाओगे?
सतीश ने सूखे गले से कहा, न जाऊंगा तो रहूंगा कहाँ? सावित्री ने कहा, यहीं रह जाओ, न जा सको तो जाने की कोई ज़रूरत नहीं। मौसी अभी तक जाग रही हैं, उनके साथ जाकर मैं सो रहूंगी। कहकर सावित्री सतीश का मुंह ताकने लगी। क्षण भर के लिए सतीश अवाक हो गया, किंतु वैसे ही अपने को संभाल कर उठ खड़ा हुआ और बोला, न, मैं जाता हूँ। अच्छा, और जरा बैठो। कहकर सावित्री उठी और बाहर से सतीश के जूते उठा लाई। फिर अपने आंचल से सतीश के पैर पोंछकर जूते पहनाए और जूतों के फीते बांधते बांधते धीरे से कहा, मेस के लोग अगर जान जाएं? सतीश ने कहा, कैसे जानेंगे? सावित्री, मैं अगर कह दूं? सतीश, क्या कहोगी तुम? कहने की तो कोई बात नहीं है। सावित्री ने फिर जरा हंसकर कहा, कुछ भी नहीं, सच कहते हो? सतीश चुप हो रहा। सावित्री ने और भी धीमे स्वर में कहा, अगर कहने की बात न होती तो मैं आज तुमको कभी जाने न देती। आज मैं इसमें जाऊं, किंतु यदि दुष्ट बुद्धि ने तुमको न छोड़ा तो मैं एक दिन सब कुछ कह दूंगी। यह कैसा रहस्य है? सावित्री के मन का भाव ठीक तरह से समझ न पाकर सतीश क्षण भर स्तब्ध होकर खड़ा रहा और फिर बोला, कह दोगी तो क्या होगा? मेस के लोग तो मेरे गार्डियन नहीं हैं। सावित्री ने कहा, यह मैं जानती हूँ, लेकिन मौसी मेरा वह भार अनायास ही ले सकेगी? उसकी जबान को तुम काहे से बंद कर सकोगे? मोक्षदा के बारे में सावित्री के इस इशारे से मन ही मन घबराने पर भी सतीश ने मुख से कहा, रुपयों से। सावित्री ने कहा, इससे केवल रुपये बर्बाद होंगे, काम कुछ न होगा। इसके सिवा मैंने मान लिया कि मौसी को रुपयों से काबू में कर लोगे, लेकिन मुझे क्या देकर वश में करोगे? सतीश बिना कुछ सोचे समझे चट से कह उठा, प्रेम देकर। सावित्री ने मुंह बनाकर कहा, यह मिलाकर चार दफा हुआ। सतीश ने कहा, अर्थात? सावित्री, अर्थात इससे पहले भी तीन आदमियों ने मुझे यह चीज देनी चाहिए थी। सतीश, तुमने ली नहीं? सावित्री, दुनिया का कूड़ा जमा कर कर रखने के लिए मेरे पास जगह नहीं है। सतीश स्थिर होकर बैठा रहा। आज उसे दोपहर की बातें याद आ गई और याद आते ही प्रेम की नदी में जो ज्वार आया था वह समाप्त हो गया और भाटा शुरू हो गया। सावित्री ने जो कुछ कहा उसे वह कोरी हंसी के रूप में किसी तरह ग्रहण नहीं कर सका। एकाएक कठिन होकर बोला, वे लोग मूर्ख थे, उन्हें ऐसी चीज देने का प्रस्ताव करना चाहिए था जिसे बक्स में उठाकर रखने में किसी को वह कूड़ा न जान पड़ती। मैं भी कम मूर्ख नहीं हूँ, क्योंकि मैं भी भूल गया था कि प्रेम तुम लोगों के लिए कितनी निंदा और घृणा की सामग्री है। इतनी अवस्था में मुझसे इतनी बड़ी भूल नहीं होनी चाहिए थी। अच्छा, चलता हूँ।
सतीश ने जो कुछ कहा सावित्री के संबंध में, जो कुत्सित इंगित किया, वह सावित्री के हृदय में शूल सा लगा। हंसी को कलह का रूप धारण करते देखकर सावित्री चुप रह गई। लेकिन सतीश यहीं पर नहीं रुक सका। बोला, शिकारी जैसे मछली को बंसी में फंसाकर उसे खिला खिलाकर प्रसन्न होता है, आमोद के अनुभव करता है, जान पड़ता है वैसे ही तुम मुझे फंसाकर इतने दिन वही तमाशा कर रही थी। क्यों? सावित्री से अब नहीं सहा गया। बिजली की फुर्ती से उठकर खड़ी होकर बोली, बंसी में फंसाकर तो तुमको खींचकर निकाला ही जा सकता है। खिला खिलाकर निकालने लायक बड़ी मछली तो तुम हो नहीं। सतीश ने निर्मम होकर व्यंग्य किया, नहीं हूं। सावित्री ने भी कहा, नहीं हो। सावित्री के दोनों होठ कुंचित हो उठे। सतीश के मुख पर केवल एक बार तीव्र दृष्टि डालकर उसने कहा, बच्चलन, एक वैश्या को प्यार करके तुम अपने प्रेम की बड़ाई किसके आगे कर रहे हो? जाओ मेरे घर में खड़े रहकर मेरा अपमान न करो। इस अपमान से सतीश और भी निर्दय हो उठा। अब की बार अमार्जनीय अक्षर में कुत्सित व्यंग करके बोला, बच्चलन, लेकिन तुम चाहे जो कहो सावित्री, तुम्हारे माँ बाप ने तुम्हारा नाम सार्थक रखा था। सावित्री वहां से हटकर दरवाजे का चौखटा पकड़कर क्षण भर स्थिर खड़ी रही और बोली, जाओ। उसका मुख वेदना से विवर्ण हो उठा। उसमें जैसे रक्त की एक बूंद भी न रह गई हो। अपमान और असहाय प्रचंड क्रोध की ज्वाला से सतीश ने उधर तनिक भी ध्यान न दिया। बोला, लेकिन जाने के पहले एक बार और आंचल से पैर नहीं पोंछ दोगी, अथवा कोई और खेल या और कुछ? अचानक दोनों की आंखें मिल गई। सावित्री ने एक पग आगे बढ़कर पास आकर कहा, तुम कसाई से भी बढ़कर निष्ठुर हो। तुम जाओ, तुम्हारे पैरों पड़ती हूं, तुम जाओ। न जाओगे तो मैं अपना माथा फोड़कर प्राण दे दूंगी। तुम जाओ। सावित्री के कंठ स्वर की क्रमशः बढ़ती हुई अस्वाभाविक तीव्रता से सतीश अकस्मात डर गया और फिर एक शब्द कहे बिना बाहर निकल गया। किंतु बरामदे में इतना अंधकार था कि वह आगे नहीं जा सका। उसे वहीं रुक जाना पड़ा। किधर सीढ़ियां हैं, किधर रास्ता है, अंधेरे में कुछ जान नहीं पड़ता था। सतीश ने पॉकेट में हाथ डालकर देखा, दिया सलाई की डिब्बी नहीं थी। इस लाचारी और संकट की अवस्था में लगभग पाँच मिनट तक खड़े रहने के बाद उसे फिर सावित्री की कोठरी की ओर लौट जाना पड़ा। बाहर से देखा सावित्री फर्श पर पट पड़ी हुई है। उसने धीरे से पुकारा, सावित्री? सावित्री नहीं बोली। दोबारा फिर पुकारने पर भी जब कोई उत्तर न मिला तो सतीश ने घबराकर कोठरी के भीतर प्रवेश करके उसके मस्तक पर हाथ रखा। झुककर देखा आंखें बंद थी। मुंह के भीतर अंगुली डालकर देखा सावित्री एकदम बेहोश है।
क्षण भर के लिए सतीश के मन में एक भय और संकोच अवश्य उत्पन्न हुआ, किंतु उसके बाद ही सावित्री के अचेत शरीर को दोनों हाथों से उठाकर उसे बिछौने पर लिटा दिया और अपनी चादर का एक कोना कलसी के पानी में भिगोकर उसके मुख पर आंखों पर पानी डाला। फिर पंखा लेकर उसके मुख पर हवा करने लगा। दो तीन मिनट के बाद ही सावित्री को होश आ गया। आंखें खोलकर सिर को आंचल से ढककर करवट बदलकर उसने कहा, तुम गए नहीं? सतीश चुप रहकर पंखा झलने लगा। सावित्री बिछौने से उठ बैठी और दीपक हाथ में लेकर कोठरी के बाहर निकल आई। बोली, चलो दरवाज़ा खोलाऊं। इसके बाद चुपचाप राह दिखाती हुई नीचे उतर आई और दरवाज़ा खोलकर एक किनारे हट गई। सावित्री के मूर्छित शरीर को हाथों में उठाने के बाद से ही सतीश एक तरह से अनमनस्क सा हो गया था। इस समय दरवाजे के बाहर आते ही जैसे उसे होश आ गया। उसने जैसे ही कुछ कहने के लिए सिर उठाया, वैसे ही सहसा सावित्री कह उठी, न, अब एक शब्द और नहीं। अपनी देह को तो तुम पहले ही भ्रष्ट कर चुके हो, वह तो एक दिन जलकर राख हो जाएगी। अब एक कुल्टा स्त्री को प्यार करके भगवान के दिए हुए इस मुंह में स्याही न लगाना। या तो तुम वह मेज छोड़कर चले जाओ, या मैं वहां न जाऊंगी। इतना कहकर उत्तर की राह देखे बिना ही सावित्री ने जोर से किवाड़ बंद कर दिया। सतीश हतबुद्धि सा हो गया। उसकी समझ में ही कुछ न आता था। सावित्री क्यों उसे लगातार अपनी ओर खींचती है और पास आने पर क्यों ऐसा निष्ठुर धक्का देकर दूर कर देती है। रात भर सतीश इसी उधेड़बुन में पड़ा रहा, पर इसका कोई स्पष्ट कारण उसे ढूंढे न मिला। इससे उसे संदेह होने लगा, सावित्री कहीं पागल तो नहीं है। पिछली रात की एक एक बात अब तक उसके शरीर के ढांचे में झंझनाहट पैदा करके चोट पहुंचा रही थी। इसी से वह बहुत ही तड़के डेरे से चल दिया और रहने के लिए दूसरा स्थान ठीक कराया। कुली को बुलाकर अपना सामान बांधने लगा। यह देखकर उस मेज के रहने वाले सब लोगों को बड़ा आश्चर्य हुआ। सबसे अधिक आश्चर्य बिहारी को हुआ। उसने पास आकर धीरे से पूछा, क्या बाबूजी घर जा रहे हैं? सतीश ने उसके हाथ में पांच रुपए रखकर कहा, नहीं बिहारी, घर नहीं जा रहा हूँ। स्कूल के पास ही एक घर मिल गया है, वहीं जा रहा हूँ। बिहारी ने क्षण भर चुप रहकर कहा, लेकिन सावित्री तो अभी नहीं आई है बाबू। सतीश ने सिर उठाए बिना ही कहा, नहीं आई? अच्छा तू मेरे बिछौने बांध दे, मैं तब तक राखाल बाबू के पास जरा हो आऊं। इतना कहकर वह मेज का लेना देना चुका देने के लिए राखाल बाबू की कोठरी में चला गया। वहां कई आदमी मौजूद थे। शायद उसी के बारे में आलोचना हो रही थी, क्योंकि उसे देखते ही सब लोग चुप हो गए। राखाल ने जरा हंसने की चेष्टा करके कहा, कहिए सतीश बाबू, इस तरह एकाएक?
सतीश ने अपने हाथ के रुपए टेबल के किनारे रखकर कहा, जैसे अकस्मात एक दिन आया था, वैसे ही अकस्मात एक दिन जा रहा हूँ। शायद इन रुपयों से हिसाब चुकता हो जाएगा। अगर न हो तो मुझे बताइएगा, मैं बाकी रुपए भेज दूंगा। राखाल ने कहा, बताऊंगा किस पते पर? सतीश ने कहा, मेरे स्कूल के पते पर एक कार्ड लिखकर डाल दीजिएगा, मुझे मिल जाएगा। इतना कहकर और कुछ कहने सुनने की अपेक्षा न करके सतीश वहां से चल दिया। कोठरी के भीतर से एक दबी हुई सी हंसी की आवाज़ सतीश को सुनाई पड़ी। सामान की छोटी सी पोटली किवाड़ों की आड़ में हाथ से रखकर बिहारी ने राखाल बाबू से कहा, मेरे सत्रह दिन की तनख्वाह का हिसाब कर दीजिए, मुझे अभी बाबू के संग जाना होगा। मेस के मालिक राखाल बाबू ने विस्मित और क्रुद्ध होकर कहा, तू चला जाएगा तो यहाँ का काम कौन करेगा? जाऊंगा कहने से ही जाना नहीं हो सकता। बिहारी ने कहा, क्यों नहीं हो सकता बाबू, मैं जरूर जाऊंगा। राखाल एकदम आग बबूला होकर बोला, जाना होगा कहने से हो जाएगा? जानता है इसके लिए बाकायदा पहले से ही नोटिस देना चाहिए। बिहारी ने कहा, अच्छा एक दिन और आकर नोटिस दे जाऊंगा, इस वक्त मेरी तनख्वाह दे दीजिए, मुझे अभी सब सामान बांधना होगा। बिहारी को कोई जवाब न देकर राखाल आंधी के वेग से सतीश की कोठरी में घुसकर कह उठा, सतीश बाबू, यह सब क्या हो रहा है? सतीश बिछौने बांध रहा था, सिर उठाकर बोला, क्या हो रहा है? राखाल ने उद्दत भाव से कहा, दासी नहीं आई वह तो मैं समझता हूं, शायद वह पहले ही चली गई। अब आप बिहारी को क्यों ले जाना चाहते हैं? दोष आपने किया और दंड हम लोग भोगें। सतीश ने विस्मित होकर कहा, आपकी बातें कुछ मेरी समझ में नहीं आ रही हैं। राखाल ने आवाज तेज करके कहा, समझिएगा क्यों? न समझने में ही तो सुविधा है, अपने आप न जाते तो मुझे ही निकालना पड़ता। खैर वह चाहे जो हो, मैं पूछता हूं एक सहज भद्रता का ज्ञान भी क्या आदमी को नहीं रहना चाहिए? सतीश की दोनों आंखें लाल हो गईं। उसने राखाल के पास बढ़कर कहा, आप यह सब क्या कह रहे हैं? राखाल को ईर्ष्या की आग जला रही थी। बोला, ठीक कहता हूं और आप भी समझते हैं कि यह ठीक है। सतीश बाबू, आपकी कोई भी बात हम लोगों से छिपी नहीं है। अच्छा आप जाइए। ओह, कैसे काले नाग को घर में पाला था मैंने, ऐसे मेज को नष्ट भ्रष्ट कर दिया। सतीश ने ताव खाकर राखाल का हाथ जोर से पकड़ लिया और कहा, आप यह क्या बक रहे हैं राखाल बाबू? राखाल ने जोर करके हाथ छुड़ा लिया और गरज कर कहा, जाइए जाइए, भोले न बनिए, जाइए आप दूर हो जाइए।
बिहारी ने भीतर आकर कहा, सतीश बाबू जाने दीजिए उन्हें। उनको कहाँ दर्द है, उनको कहाँ जलन है, एक दिन मैं आपको सब बताऊंगा। मैं सब जानता हूँ। आइए हम सब सामान ठीक करें। राखाल पैरों की धमक से धरती को कांपाता हुआ बाहर निकल गया। सतीश चौकी पर धम से बैठ गया। बोला, यह सब क्या है बिहारी? बिहारी ने कहा, मैं आपके साथ चलूंगा बाबू, यहाँ न रह सकूंगा। सतीश ने आश्चर्य से कहा, मेरे साथ? यहाँ का काम कौन करेगा? बिहारी ने अविचलित दृढ़ स्वर में कहा, जिसका जी चाहे करे, मैं आपके साथ जरूर जाऊंगा। एक नौकर के बिना आपका काम नहीं चल सकेगा बाबू। इतनी देर में मामला सतीश की समझ में आ गया। क्षण भर चुप रहकर उसने कहा, यह बात पहले ही तूने कह दी होती बिहारी। बिहारी ने जवाब नहीं दिया। चुपचाप सामान बांध बूंद कर कुली के सिर पर रखने लगा। उसके साथ जाने में अब उसे कुछ भी संदेह नहीं रहा। शेष कहानी अगले भाग में। कहानी सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।